Hello everyone, welcome to Avyan IAS Academy. मेरा नाम है Anjali Kaushik और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि देखो, बच्चों को एक दिक्कत होती है जो हर एक बच्चा फेस करता है जब भी वो एग्ज़ाम देने जाता है, ठीक है, या एग्ज़ाम की किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की अगर आप प्रिपरेशन करते हो तो ये जो दिक्कत है वो हर ही जो स्टूडेंट है वो फेस करता है। सो टॉपिक क्या है आपका? स्टडी टाइम, ठीक है। एक दिन में कोई नहीं सीखता कि कैसे आप अपने सिटिंग आवर्स को बेसिकली क्या कर सकते हो, बढ़ा सकते हो, ठीक है, और ना ही आप एक दिन में उसे बढ़ा सकते हो। जो मेजर इशू बच्चों के साथ आता है वो यही आता है, आपकी मेंटल कैपेबिलिटीज़ अच्छी हैं, ठीक है, आपको समझ में सब कुछ आता है, जितनी देर बैठते हैं वो अच्छे से पढ़ते हैं, लेकिन आप बैठ ही नहीं पाते हैं, ठीक है। सो मेजर इशू आपका इधर क्या हो गया है, अटेंशन का होता है। तो जब भी आप किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, the first thing you have to keep in your mind, कोई भी चीज़ एक दिन में आपकी नहीं होगी, ठीक है। पहले दिन आप 45 मिनट बैठोगे, ठीक है, 45 मिनट्स बैठोगे, उसके बाद आप एक घंटा बैठोगे, then you will sit for 2 hours, then you will sit for 3 hours, ठीक है। ये जो है बेसिकली आपका एक इनर्शिया क्रिएट होगा, ठीक है, उसी के हिसाब से आप इस चीज़ को कर पाएंगे। रेगुलरिटी जो है इसमें वो आपकी होनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये चीज़ कभी नहीं होनी चाहिए कि आप एक दिन एक घंटा पढ़ रहे हो, अगले दिन आप पढ़ ही नहीं रहे हो, एक दिन छः घंटे पढ़ रहे हो, अगले दिन आप सिर्फ घूम रहे हो, ठीक है, वो चीज़ आप इसमें नहीं कर सकते। इसमें बेसिकली आपको क्या है, चाहे आप दिन में एक घंटा बैठ रहे हो लेकिन आप रोज़ बैठ रहे हो, दो घंटे बैठ रहे हो लेकिन आप रोज़ बैठ रहे हो, तो जितनी ज़्यादा रेगुलरिटी आप में आती जाएगी उतना ही धीरे धीरे आपके जो स्टडी आवर्स हैं वो बढ़ते जाएंगे। तभी कुछ लोग जो हैं वो फोर्टीन फोर्टीन आवर्स तक बैठ लेते हैं because of their regularity, ठीक है, और कुछ लोग जो हैं वो चार मिनट भी पढ़ाई में नहीं बैठ पाते। आदत बनानी पड़ती है, किसी भी हैबिट को अगर आप फॉर्म करोगे तो आपको 21 डेज जो है वो आपके मिनिमम लगते ही लगते हैं। कितने? 21 डेज। एंड स्टिल उस टाइम पे भी आपकी जो आदत है वो एक्सट्रीम पे नहीं होती, ठीक है। सो पढ़ाई को ऐसे मत करो कि it is your responsibility, do it like it's your habit, ठीक है। पढ़ाई को आदत बनाएं, तभी आपकी जो सिटिंग आवर्स हैं जिसमें बच्चे बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं दिक्कत फेस करते हैं, जिनमें बच्चों को बहुत ज़्यादा इश्यूज भी आते हैं, वो सब आप कर्व कर पाएंगे, ठीक है। सो इस चीज़ को ध्यान में रखें, जितनी देर बैठें टेबल पे कंसंट्रेट होके बैठे, नहीं होता है उठ के दो मिनट घूम के आएँ, वापस आके बैठें, ब्रेक ले लें अपना, एक दिन दो घंटे बैठें, फिर एक हफ्ते बाद चार घंटे करें, छः करें, सात करें, आठ करें, पर एक महीने के उसमें आप प्रॉपर एक अपना आठ घंटे तक का स्केड्यूल जो है पढ़ाई का वो लेकर जा सकते हो। पर एक दिन में अगर आप सोच रहे हो कि आज ही सीधा आठ घंटे बैठ के पढ़ लेंगे, वो चीज़ नहीं हो सकती, प्रैक्टिकली भी पॉसिबल नहीं है, तो वो करने की कोशिश भी ना करें। सेकेंड थिंग is कि अगर आप स्टार्ट ही जस्ट कर रहे हैं, so go for something which is interesting, ठीक है, from your perspective, not from others perspective. कोई भी आपका एक ऐसा सब्जेक्ट हो, नॉवेल्स हो, कुछ भी ऐसा जो इन्फॉर्मेशनल है प्लस आपके लिए इंटरेस्टिंग साउंड करता है, उससे स्टार्ट करें तो वो सिटिंग हैबिट बनाएगा। उसके बाद जब वो एक हैबिट में आ जाएगा तो एनी how अगर आप कोई और भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो आपके पास एक चीज़ से आप डील कर चुके हैं कि habit is already formed, you have to just focus on the subject, ठीक है। सो ऐसे ऐसे स्टेप बाय स्टेप चलें, स्टेप्स को जंप ना करें कि एक दिन में आप सीधा आठ घंटे जाएंगे, नहीं हो पाएगा। तो यही एक मेन चीज़ थी जो मेरे को आपको बतानी थी, ठीक है। मोटिवेटेड रहिए, पढ़ते रहिए, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम कोई भी हो, रेगुलरिटी, खुद से ऑनेस्टी आपका हर एग्ज़ाम क्लियर करा सकती है, ठीक है। So keep this in mind. Till then, me Anjali Kaushik, video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे की वीडियोस में मिलते हैं आपसे।